हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। देखिए आज हम इस तरह से यूज़ करने वाले इस तरह की बोरी का। जो ये प्लास्टिक वाली बोरी होती है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है फ्रेंड्स, इससे हम बहुत सारी जगह यूज़ कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने जिसका जो नीचे से सिलाई वाला पार्ट था उसे कट कर दिया और साइड में से भी इसे कट करके एक पीस पूरा रेडी कर लिया। इसकी मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ से है ये फोर्टी एट इंच, ठीक है। और यहाँ से जब मैं इसे डबल फोल्ड करके देखिए इसकी चौड़ाई जो मेज़र करके दिखाती हूँ, यहाँ से है ये अप्रॉक्सीमेट थर्टी फाइव इंच के अराउंड है। हाँ जी, थर्टी फाइव इंच, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस तरह से इसको फोर फोल्ड कर लेना है। फोर फोल्ड करके अच्छे से मतलब इसको बिछा लेना है, ठीक है। अगर जितना हार्ड होगा ये उतना बढ़िया है हमारे लिए। तो इससे बहुत ही अच्छा सा एक डी I Y हम तैयार करने वाले हैं। देखिए ट्वेल्व बाय ट्वेल्व का एक यहाँ से हम स्क्वेयर पीस कट कर लेंगे, जिसकी लंबाई भी ट्वेल्व इंच होगी और चौड़ाई भी कितनी होगी, ट्वेल्व इंच, यानी कि बारह इंच, ठीक है। इस तरह से मैं निशान लगा लेती हूँ। प्रॉपर शेप में हमें निशान लगाना है। इसके बाद बिल्कुल इक्वल करके सभी किनारों को हम हमें यहाँ से इसे कट कर देना है। इन पीसेस को हमें बिल्कुल वेस्ट नहीं जाने देंगे। सिर्फ एक ही plastic bag से हम दो डी I Y ready करने वाले, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। आप बहुत कम समय में इन्हें बना सकते हैं, बना के बहुत ज़्यादा इन्हें सेल कर सकते हैं। आजकल मतलब ये बहुत ही ट्रेंड में आ रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत से लोग इन्हें खरीदते हैं, ऑनलाइन भी ले खरीदते हैं और ऑफलाइन भी। देखिए इस तरह से हाफ इंच फोल्ड किया, फिर वन एंड हाफ इंच, यानी दो इंच के अराउंड हमें इसे फोल्ड कर देना है चारों तरफ से, इस तरह से, और हल्का सा यूं, ठीक है। इस तरह से मैं चारों तरफ सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए, चलिए मशीन पे चलते हैं। इस तरह से फोल्ड करते हुए मैं यहाँ पे लंबाई में सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए चारों तरफ मैंने सिलाई लगा ली है। बनाना बहुत आसान है, एक दिन में हम कम से कम सौ पीसीस निकाल सकते हैं इस तरह से, और बना के ऑनलाइन और ऑफलाइन सेल कर सकते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पे, क्योंकि इस तरह के जैसे जो गांव में रहते हैं लोग, वो तो उनके जैसे खेती वगैरह करते हैं, उनके पास तो इस तरह के पॉलीथीन बहुत सारे होते हैं फ्रेंड्स, तो उनके लिए तो बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पे है। लेकिन जो शहर में रहते हैं उन्हें ये ख़रीदना पड़ेगा। देखिए इस तरह से जो खेती नहीं करते हैं। अब हमें यहाँ पे चारों तरफ किनारे किनारे पे थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए चारों तरफ सिलाई लगा लेनी है। देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब जो हमने ऊपर की तरफ स्पेस छोड़ा था, यहाँ पे इस तरह की डंडियाँ डाल लेनी है। देखिए मेरे पास लकड़ी की डंडी नहीं थी, तो मैंने इस तरह से जो मेरे पास रखी थी पाइप, मैंने ये डाल के दिखाई आपको। अगर आपके पास लकड़ी की डंडी हो या वो भी डाल सकते हो, या झाड़ू की सीख वगैरह भी आप इसमें डाल सकते हो, उसमें भी बिल्कुल प्रॉपर शेप आती है, ठीक है। तो ये हमने रेडी किया है ग्रो बैग, ठीक है। तो इसमें हम अपने प्लांट्स वगैरह लगा सकते हैं, धनिया, पालक, पौधे जो भी आपके पास हो, हाँ, वो आप इसके अंदर, जिसकी भी ज़रूरत हो आप इसके अंदर लगा सकते हैं। और साइडों में हमें हल्के हल्के इसमें होल करने हैं, जैसे पेचकस वगैरह को गर्म करके इसमें चारों तरफ थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस छोड़ते हुए हमें इसमें होल करने होल करने बहुत ज़रूरी होते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हमारा ये एक पीस रेडी हो गया। अब जो बचा हुआ पार्ट था उससे भी हम रेडी करेंगे। देखिए मार्केट में बड़े ही मतलब ये बहुत ज़्यादा आजकल ट्रेंड में आ रहे हैं, बहुत से लोग ख़रीदते हैं और इन्हें बेचते भी हैं, बनाते भी हैं। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दो तरीक़ों से इसे बनाना बता रही हूँ। एक पीस की मैंने हल्की सी गोलाई ले लिया। अब गोलाई के बाद यहाँ से देखिए मैंने इसे मेज़र कर लिया, यहाँ से आया ये एट इंच और हमें चाहिए इसके चारों तरफ की लंबाई हो जाएगी, चार पीसेस होते हैं तो कितने हो जाएगी, thirty two inch. Thirty two inch हमारे इसमें परफेक्ट बैठ रही है। सबसे पहले हम इन पीसेस को आपस में जोड़ लेते हैं। सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे, उल्टी साइड दोनों की बाहर की तरफ रखते हुए इस तरह से लंबाई में सिलाई लगा लेंगे। आप एक दिन में बहुत से पीसेस इसमें से निकाल सकते हैं फ्रेंड्स और उन्हें ऑनलाइन और ऑफलाइन सेल कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ऊपर की साइड से मैंने वन इंच फोल्ड कर दिया, आधा इंच मोड़ा, फिर आधा इंच दोबारा फिर मोड़ा, ताकि किनारे हमारे प्रॉपर शेप में निकले, बिल्कुल भी रफ एजेस हमारे दिखाई ना दे। और इस तरह से पूरी लंबाई में मैंने सिलाई लगा ली है। आप इस तरह से बना के अपने आस पड़ोस में भी सेल कर सकते हैं या फिर किसी शॉप वाले भैया से बात कर लीजिए, वहाँ पे भी आप इसे सेल ईजिली कर सकते हैं। बनाना बहुत आसान है और सेल करना उससे भी ज़्यादा आसान है। ठीक है, आप मीशो वगैरह पे भी इसे सेल कर सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर और अदर ऐप्स बहुत सी आती हैं। अब हमें क्या करना है, अब इसमें राउंड राउंड में हमें सिलाई लगानी है। इस तरह से रखा और ऊपर की साइड से वन इंच छोड़ने के बाद हमें सिलाई लगानी है। बाद में इक्वल करके हम सीधी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल आसान है, सिंपल सिलाई मशीन है, सिक्सटीन नंबर की नीडल लगाई हुई है। सिलाई करना बहुत ज़्यादा आसान है और इनमें हमारे पौधे वगैरह भी अच्छे से ग्रो करते हैं फ्रेंड्स। तो आप इसमें नींबू का पौधा लगाइए या कोई भी फूल वगैरह का पौधा लगाइए, पारिजात का लगाइए, मिर्च का लगाइए, लहसुन लगाइए, प्याज लगाइए, पालक लगाइए, धनिया लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। हल्का फुल्का अगर ये फटा भी हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें बाद में इसमें छेद करने होते हैं। देखिए अब इसके चारों तरफ हम फिर से फिनिशिंग के लिए एक सिलाई और लगा लेते हैं। तो चारों तरफ हमें जैसे गरम जो पेचकस होता है उससे हम इस पर चारों तरफ हमें नीचे की साइड छेद कर लेने हैं। पाँच से दस छेद कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से जो एक्स्ट्रा पानी हमारा पौधों में होता है वो निकल जाएगा। इसकी लंबाई हुई है टेन पॉइंट फाइव इंच और इसकी लंबाई भी टेन पॉइंट फाइव इंच ही है और चौड़ाई भी टेन इंच है। ठीक है, चौड़ाई भी हमारी टेन पॉइंट फाइव या टेन इंच ही है। ये देखिए इस तरह से टेन पॉइंट फाइव इंच ही है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये पीस रेडी हुआ है और जो इसकी लंबाई है वो ट्वेंटी इंच से ज़्यादा है friends. Thank you friends, bye.